जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planters में आप लोगों का स्वागत है। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो टॉपिक है दोस्तों सीड पॉड जो अपने adenium में होते हैं, या तो वो गल के गिर जाते हैं या मैच्योर नहीं हो पाते, मतलब उनके सीड उस लेवल के नहीं बन पाते कि जिनके अंदर जर्मिनेशन अच्छा हो। तो उसी बारे में जो है आज का हमने वीडियो प्लान किया है कि ऐसा क्यों होता है, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से जो है अपने को हेल्दी सीड नहीं मिल पाते हैं। दूसरा जो है अपने सीड बोर्ड जो हैं वो बीच में ही जो है ख़राब हो जाते हैं या डैमेज हो जाते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो हम शुरू करते हैं और आप लोगों से अनुरोध है, अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, जिससे समय-समय पर आप लोगों को इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है adenium के बारे में मिलते रहें। तो हम वीडियो आज का स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे मेन जो कारण होता है अपने जो सीड पॉड है, मेरे इसमें अभी लगे हुए नहीं क्योंकि अभी सीज़न ऐसा नहीं है जिसमें सीड पॉड्स नॉर्मली आते हैं, क्योंकि मैक्सिमम सीड पॉड्स तो हैं जो अपना गर्मी का सीज़न होता है मार्च अप्रैल के आसपास या मई के एंड तक आते आते सीड पॉड अपन हार्वेस्ट कर लेते हैं। और कुछ आपके अगर सीड पॉड अभी भी लगे हुए हैं तो उनमें क्या प्रॉब्लम आ सकती है, अपने को क्या बचाना है, ये भी अपना एक पॉइंट रहेगा आज डिस्कशन का। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि वो जो सीड पॉड है अपना वो ब्राउन होकर के क्यों गिर जाता है। आप लोगों ने देखा होगा जो जंक्शन पॉइंट होता है, जैसे समझ लीजिए कि सीड पॉड है और सीड पॉड जहाँ से जॉइंट है प्लांट के अंदर, उस जॉइंट पे से जो है सीड पॉड ब्राउन हो जाता है और ब्राउन होकर वहाँ से श्रिंक हो जाता है, या मतलब वहाँ से ऐसा लगने लगता है कि उसकी कनेक्टिविटी ख़त्म हो गई है और सीड पॉड अपना वहाँ से डेड होने लगा है, या लास्ट जो टिप होती है सीड पॉड की वहाँ से जो है अपना सीड पॉड डेड होने वाला है। तो दोस्तों ये किस कारण से होता है? इसका जो मुख्य कारण है, सबसे जो इम्पोर्टेंट कारण है वो है फंगस। जो फंगस होता है एयरबॉर्न फंगस होता है, एक जो सॉइल बॉर्न फंगस भी होता है आप लोगों को पता है, जिसकी वजह से अपने जो प्लांट है उसमें root rot आती है। और दूसरा जो फंगस होता है वो एयरबॉर्न होता है, मतलब हवा से जो फफूंद अपने पौधे के अंदर एंटर करती है, और उसका जो एंट्री पॉइंट होता है दोस्तों वो होता है अपने जो सीड पॉड का जॉइंट होता है। जैसे समझ लीजिए अपनी ब्रांच है, ये सीड पॉड है, तो जहाँ से कनेक्टेड रहता है प्लांट के अंदर, उस जो कनेक्शन होता है, जंक्शन होता है, वहाँ से मैक्सिमम जो है फंगस के एंटर होने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो जैसे समझ लीजिए उस जॉइंट पे से अपने फंगस एंटर हुआ पौधे के अंदर, तो फंगस एंटर होते ही वो अपनी एक्टिविटी करता है और वो हार्मफुल फंगस होता है, तो वहाँ पे वो एक क्या करता है कि ब्लॉक कर देता है आगे न्यूट्रिशन की सप्लाई को। जो न्यूट्रिशन अपने सीड पॉड में नहीं एंटर होएगा तो जो है अपना सीड पॉड सर्वाइव नहीं करता है, और सीड पॉड सर्वाइव नहीं होने की वजह से जल करके और वहाँ से वो डैमेज जो जॉइंट है वहाँ से अपना सीड पॉड की न्यूट्रिशन की सप्लाई बंद होने की वजह से जो है सीड पॉड ख़त्म हो जाता है। एक तो मुख्य मुख्य जो कारण है ये होता है। दूसरा, अपन जैसे पानी समझ लीजिए सीड पॉड पे ज़्यादा छींटे मारते हो, सीड पॉड पे ज़्यादा स्प्रे करते हो या कोई केमिकल पेस्टिसाइड का अपन जो है एक्सेस अगर स्प्रे कर देते हैं तो उसकी वजह से जो है अपना सीड पॉड जो है मैच्योर होने से पहले, ग्रो होने से पहले ही जो है उसके अंदर फंगस आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है। तो और मैं आपको बताऊं दोस्तों कब होता है ये प्रॉब्लम कि और सीज़न है, समझ लीजिए ऐसा सीज़न जिसके अंदर सीड पॉड जो है सर्वाइवल कम करते हैं। फॉर एग्जांपल समझ लीजिए कि आपका बारिश के सीज़न के अंदर आपका सीड पॉड लगा हुआ है तो पॉसिबिलिटी उसमें बहुत ज़्यादा हो जाती है कि आपका सीड पॉड जो है अच्छे से मैच्योर नहीं हो। दूसरा समझ लीजिए डोरमेंसी टाइम में आपका सीड पॉड लगा हुआ है, मतलब कि आपका सीड पॉड बना अक्टूबर में जा कर के और फिर उसके बाद में वो लंबे समय तक क्या पौधे के ऊपर लगा ही रहता है, उसमें कोई डेवलपमेंट नहीं होता है और लास्टली जब वो सीड पॉड ब्रस्ट होता है फैब के आसपास तो उसके अंदर जो सीड निकलते हैं वो इतने अच्छे नहीं निकलते हैं या सीड डैमेज भी हो जाता है। दूसरा और क्या कारण हो जाता है, कई बार समझ लीजिए अपना सीड पॉड है और सीड पॉड ओपन होने लगा और बारिश बहुत तेज़ पड़ रही है तो उसके अंदर जैसे सीड पॉड में पानी जाएगा तो उसकी वजह से भी अपने सीड डैमेज हो जाते हैं। इससे बचाने के लिए आप जो है सीड पॉड को पॉलीथीन से कवर कर सकते हैं बारिश के सीज़न में, या जैसे अभी बरसात का सीज़न है तो अपन ऐसी जगह भी रख सकते हैं अपने प्लांट को जहाँ पे सीधा उसके ऊपर सीड पॉड के ऊपर बहुत ज़्यादा पानी नहीं गिरे, अपन बारिश का पानी कलेक्ट करें और रूट्स में अपने adenium के दे दें तो अपन अपने सीड पॉड को बचा सकते हैं। और उसके अलावा जैसे सर्दियों में अगर सीड पॉड आया है तो उसके सर्वाइवल के चांसेस भी बहुत कम होते हैं। अगर वो सर्वाइव कर जाए तो बहुत बढ़िया, नहीं तो पॉसिबिलिटी कम होती है। मेनली मतलब अपना जो सीड पॉड है दोस्तों वो मार्च अप्रैल या मई तक जो है लास्ट में जब गर्मियाँ अपने फुल रहती हैं उस टाइम तक अपना सीड पॉड मैच्योर हो जाना चाहिए। और वो मैच्योर होकर जब धूप तेज़ पड़ती है तो ब्रस्ट होता है, ब्रस्ट होकर के उसमें सीड जो है बहुत आसानी से और हेल्दी अपने को सीड मिल जाते हैं adenium के। तो आपने अगर जैसे सर्दियों का है या बारिश का है तो उसके सर्वाइवल के चांसेस बहुत कम रहेंगे, वो फंगस आएगा और आपका सीड पॉड जो है ग्रो नहीं करेगा। और मैंने दोस्तों एक और समस्या देखी सीड पॉड में, सीड पॉड ग्रो हुआ मगर उस साइज़ का ग्रो नहीं होता है जो नॉर्मल साइज़ अपने होते हैं, इतने इतने रह जाते हैं सीड पॉड और बहुत पतले पतले रह करके और वो ओपन भी होते हैं, मगर उसके अंदर क्या हो दो, तो होता है दोस्तों कि उसके अंदर जो है सीड उस लेवल के नहीं बन पाते हैं कि जिससे कि उनका उनके अंदर जो पोटेंसी इतनी हो या उनका जो अपन जर्मिनेशन पावर अपन बोलें तो वो बहुत लो होता है। या कई बार आप देखेंगे उन सीड्स को ऐसे दबा करके आप देखोगे तो बिल्कुल अंदर से पोले होते हैं, उनके अंदर कोई भी जो है ऐसा नहीं होता पोटेंशियल कि वो जो अपन ग्रो करेंगे और वो अच्छे तरह ग्रो हो जाए। बहुत से सीड पॉड ऐसे ही बन जाते हैं कि बहुत छोटे रह गए या बहुत कच्चे ही रह गए और वो पतले पतले रहते रहते भी ओपन हो गए तो जो है उसके अंदर सीड्स अपने अच्छी क्वालिटी के नहीं निकलते। तो वो छोटे रहने का, पतले रहने का, बीच में ओपन होने का कारण क्या होता है दोस्तों कि न्यूट्रिशन की कमी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जब सीड पॉड बनता है तो प्लांट को एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन चाहिए होता है। तो उस टाइम पे अगर आप पोटाश रिच फर्टिलाइज़र अपने प्लांट में ऐड करें, जैसे केमिकल में अपन बोलें तो बावन चौंतीस डबल जीरो बावन चौंतीस आता है एन पी के, वो आप डाल सकते हैं, या जीरो जीरो पचास का आप स्प्रे कर सकते हैं, या ऑर्गेनिक पोटाश आपको अवेलेबल हो तो सबसे बेस्ट होता है। आप रूट्स में भी डालिए, लिक्विड आपको मिलता है तो आप आपके प्लांट पे भी स्प्रे कीजिए, क्योंकि फ्रूट की जो क्वालिटी है, मतलब सीड पॉड की जो क्वालिटी है, सीड पॉड का जो साइज़ है, सीड पॉड का जो डेवलपमेंट है, उन सब के अंदर जो है पोटाश का बहुत अहम रोल होता है और माइक्रो न्यूट्रिएंट भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो ऐसा माइक्रो न्यूट्रिएंट आप देखिए मार्केट के अंदर जिसके अंदर पोटाश रिच हो, या एन पी के अपन स्प्रे करें, साथ में माइक्रो न्यूट्रिएंट अपन दे दें। सागरी का आता है, जैसे आप लोगों को सभी को पता है, सी वीड जो आता है, तो सी वीड भी जो है बहुत न्यूट्रिटिव होता है। आप आपके प्लांट में डालिए तो आपके सीड पॉड हेल्दी और अच्छे फुल साइज़ के जब अगर सीड पॉड ग्रो करेंगे तो ही जो है उसके अंदर के जो सीड्स हैं वो उस लेवल के बन पाते हैं कि जिनका जर्मिनेशन अच्छा हो। और दोस्तों एक बहुत कॉमन सी प्रैक्टिस देखी है मैंने बहुत से लोगों के अंदर कि सीड पॉड समझ लीजिए अपने प्लांट पे आ गया है तो बहुत लोग उसको दबा दबा करके चेक करते हैं, दबा दबा के चेक करते हैं, बार बार उसको हाथ लगा लगा के चेक करते हैं। तो ये भी एक बहुत कारण हो जाता है कि अपने सीड पॉड के अंदर फिजिकल डैमेज आ जाता है और डैमेज आने की वजह से या तो उसकी ग्रोथ स्टॉप हो जाती है और जो है सीड पॉड में फंगस आकर के सीड पॉड अपना ख़राब हो जाता है। तो इन चीज़ों का जैसे छोटी-छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे, प्रॉपर न्यूट्रिशन देंगे अपने प्लांट को, बहुत तेज़ बारिश से बचाएंगे अपने प्लांट को, कभी भी पानी जो है सीड पॉड के ऊपर बहुत ज़्यादा अपने को स्प्रे नहीं करना है। बारिश में अपन चाहें तो अपने प्लांट को ऐसी जगह रखें जहाँ पे बारिश कम आती हो। इसके अलावा अपने को लगता है कि पॉसिबिलिटी है फंगस आने की, तो कार्बेंडाजिम मैनकोजेब का घोल बना करके पौधे पे आप स्प्रे भी कर सकते हैं और रूट्स पे भी दे सकते हैं। कई बार क्या होता है दोस्तों, अभी बात चली गई तो मैं बता दूं कि दोनों जो होते हैं, दो जैसे सीड पॉड आते हैं जॉइंट में, तो पहले एक तरफ का ही के अंदर फंगस आता है, फिर दूसरी तरफ की फंगस आता है। तो अगर आपके एक तरफ के सीड पॉड में फंगस आ गया है तो उस तरफ का अपने को तुरंत काट देना चाहिए। काट करके एंटी फंगल लगा दीजिए, पौधे के रूट्स में एंटी फंगल दीजिए और पौधे के ऊपर एंटी फंगल का स्प्रे भी कर लीजिए। तो आपका जो दूसरा वाला सीड पॉड होएगा आप उसको सर्वाइव कर पाएंगे, या जो बाकी सीड पॉड है उनके अंदर डिजीज़ स्प्रेड नहीं होगी। तो दोस्तों ये कुछ एक बातों का अपन ध्यान रखेंगे तो अपने को बहुत अच्छे और स्वस्थ बीज मिल पाएंगे adenium के। क्योंकि बीच में अभी मैसेज मेरे पास आए थे कि सर सीड पॉड जो हैं झड़ जाते हैं, सीड पॉड काले हो जाते हैं, सीड पॉड पूरे मैच्योर नहीं होते हैं। तो इन सबको बचाने के लिए जो है आपको ये प्रैक्टिस अगर आप करेंगे, न्यूट्रिशन प्रॉपर देंगे, फंगस से बचा लेंगे, बारिश बहुत ज़्यादा नहीं गिरने देंगे सीड पॉड के ऊपर, तो आपको अच्छे हेल्दी सीड मिल पाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planter आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।